हेलो फ्रेंज, मांसुन शुरू हो गया है, बच्चे पकोडे का जीत करते हैं, तो फ्रेंज, आज हम फूल कोभी के पकोडे बनाने जा रहे हैं, इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इसे चटनी के साथ या चाय के साथ लेजिए, म हमने फूल को भी लिया है, जिसका हमने फूल अलग करके गड़म पानी में नमक डाल के वायल करके निकाल लिया है, बेशन, मैदा, शुजी, अमचुर पॉडर, आजवाइन, हें, धनिया पॉडर, मिर्च पॉडर, हल्दी पॉडर, गड़म मशाला, नमक और फ्राइ के लि पॉडर लेना है, और इसमें बेटर बनाने के लिए सारे मिर्च डालने हैं, तो सबसे पहले हम डालेंगे बेशन, मैदा, यहां पिया पारा रोब भी ले सकते हैं, शुजी, हम डालेंगे एक चमच भर की धनिया पॉडर, दो चमच लाल मिर्च पॉडर, तो मिर्च आप अपने तीखा के अनुचितार अर्जेश्ट कर लिजिए, एक चमच हल्दी पॉडर, एक चमच गड़म मशाला, आजवाइन जिसे हमने हथेवी पे क्रस्ट करके रख लिया है, अमचूर पॉडर, अमचूर पॉडर से पकोड़े में सारचान दख जाता है, अब हम डालेंगे यहाँ श्वाद की अनुशार नमक, तो हम दो चमच नमक ले रहे हैं, फाइनली हम पेश्ट को पेश्ट करके फिर डालेंगे, कम जादा है तो, और हम इसमें डाल लेंगे, अब हम इसमें पानी डालके एक बढ़िया साथ होल बनाएंगे, तो हम एक विक्स की मदब से ऐसे फेंटते हुए और थोड़ा थोड़ा पानी डलाते हुए वेटर बनाएंगे, एक साथ में ज्यादा पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि अपनी वेटर पतली नहीं बनानी है, तो हैसे हम फेंटते हुए बनाएंगे, अब देख सकते हैं, अपनी पकोड़े के लिए हमने घोल तयार कर लिया है, ऐसे ही कंसिस्टेंसी चाहिए पकोड़े की खोल की, तो यहाँ पे हमने उन लोगों के लिए ये घोल बनाया है, जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं, पर हम यहाँ पे डालेंगे लहसुन प्याज और मिर्च का पेष्ट, तो यह हमने लहसुन प्याज और हरी मिर्च का पेष्ट बनाकर फीज में डख लिया है, उससे हम डाल रहे हैं, दो चमच, अगर आप नहीं खाते हैं, तो नहीं डालिएगा, यह इंगिलियेंस हमने इसके सबके साथ में नहीं दिखाया था, अब हम इसे भी अच्छे से गोल लेंगे, इससे पकोड़े की स्वाथ बहुत बढ़ जाता है, अब हम पेष्ट को थोड़ा सधक के छोड़ देंगे, अपनी बेटर तैयार है, और गोभी की पानी निकल चुकी है, तो सबसे पहले हम बे अब चलिए हम अपनी तेल की तरफ चलती है, गैस पे हमने तेल गड़म होने के लिए रख लिया है, तेल अच्छी खासी गड़म हो चुकी है, अब हमें एक फूब की मदद से एक एक गोभी को उठाना है, और असे तेल में छोड़ देना है, आप चाहें तो चम्मच से या जैसे आपको सुविधा जनक लगे वैसे डालिए, तो एसे हम सभीघी के पकोरे को तेल में छोड़ देंगे, हमने गोभी के पकोरे को उलट पलटके 12 मिनट तक प्राई किया है क्लेम को कभी स्लो कभी मेलियम करते हुए हमने प्राई किया है आपको दिख रहा होगा कितना बढ़ियां क्रीश्पी करारेदार अपनी फूल गोभी की पकोड़ा तयार हुई है अब हम इसे टेटा करते हुई जटरने की मदद से तेली रहा देंगे और इसे डिश आउट कर लेंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कितने बढ़ियां अपनी करारी दार पकोड़ा तयार हुई है आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी कराड़े दार केली फ्लावर के पकोड़े तयार हुए हैं यानि के फूल गोवी की तो फ्रेम्स इसी तरीके से हम सभी पकोड़े फ्राई कर लेंगे केली फ्लावर यानि की फुल गोवी की पकोड़े तयार कर लिए हैं चलिए इसका प्लेटिंग कर लेते हैं तो हमने हरी धनिया और नारियल की चटनी बना रखी है अब हम गर्मा गर्म अपनी केली फ्लावर का पकोड़ा शर्व करेंगे आप ठान से देखिए कितनी बढ़ियां मज़ेदार अपनी पकोड़ा तयार हुई है तो इस पकोड़े को आप भी इस मांसूर में जरूर बनाईएगा अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा धन्यवाद